Tej Pratap Yadav एक नेक दिल इंसान है और ऐसे में Tej PratapYadav जब सरकार में रहे तब तो कामकाज की वजह से चर्चे में रहते ही हैं, उसके बावजूद जब विपक्ष में रहते हैं तो अपने धर्म का, चाहे युवाओं का, गरीबों का, दलितों का आवाज उठाना हो तब भी Tej PratapYadav अक्सर चर्चे में बने रहते हैं। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं अखंड ज्योति। देखिए, लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और Bihar सरकार के पूर्व मंत्री Tej PratapYadav का क्रेज केवल Bihar में ही नहीं बल्कि देश के दूसरे राज्यों में भी देखने को मिला है। क्योंकि आपको बता दें, Tej PratapYadav इन दिनों Haryana में हैं और इसके पीछे का वजह यह है कि लालू प्रसाद यादव के दामाद चिरंजीवी Haryana के रेवाड़ी विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं और ऐसे में उनके प्रचार प्रसार करने के लिए Tej PratapYadav Haryana पहुंच चुके हैं। Haryana पहुंचते हैं, उनका जबरदस्त भव्य तरीके से स्वागत किया जाता है और उसके बाद जब उनके प्रचार प्रसार करने के लिए Tej PratapYadav मंच की ओर बढ़ते हैं तभी Tej PratapYadav जिंदाबाद के हजारों युवा नारे लगाने लगते हैं। देखिए, Tej PratapYadav का क्रेज जो है वह Bihar के बाहर भी देखने को मिला है। Bihar से बाहर जैसे ही Tej PratapYadav गए हैं दूसरे राज्यों की राजनीति समझने के लिए, और ऐसे में जैसे ही वह प्रचार करने के लिए पहुंचते हैं, मंच के पास जाते हैं, पहले भव्य तरीके से उन्हें बड़े माला के साथ स्वागत किया जाता है, मुकुट पहनाकर उनका स्वागत किया जाता है और उसके बाद Tej PratapYadav भी जमकर गरजते नजर आते हैं। सीधे तौर पर वह अपने रिश्तेदार को डिप्टी सीएम बनाने का भी दावा करते नजर आ रहे हैं। उन्होंने सीधे तौर पर कांग्रेस को इसके लिए आभार भी जताया कि उनके रिश्तेदार को उन्होंने टिकट दिया है। देखिए, चिरंजीवी के बारे में आपको बता दें, जो लालू प्रसाद यादव के दामाद हैं और उसके बाद से जैसे ही वह Tej PratapYadav Haryana पहुंचे हैं, उनका जबरदस्त क्रेज जो है वह युवाओं के बीच देखने को मिल रहा है और कई तस्वीरें जो हैं वह सामने आ रही है। चूंकि Tej PratapYadav इन दिनों Haryana में चुनाव कैंपेन कर रहे हैं, वहां 5 अक्टूबर को चुनाव होना है। हालांकि इस दौरान Tej PratapYadav ने कुछ दिनों पहले कोर्ट द्वारा जारी समन के बाद वहां सीबीआई ईडी पर भी तल्ख टिप्पणी करते नजर आए हैं। दरअसल आपको बता दें, चिरंजीवी Haryana के रेवाड़ी विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं और ऐसे में 2019 में भी वह विधानसभा चुनाव जीते थे। उन्होंने निकटतम प्रतिद्वंदी बीजेपी के सुनील कुमार को 1317 वोटों से हरा दिया था। और ऐसे में Tej Pratapyadav के पहुंचने का जो मुख्य वजह है वह भी हम आपको बताते हैं। चूंकि Tej Pratapyadav जिस सीट पर प्रचार करने गए हैं, रेवाड़ी विधानसभा सीट पर, वहां बिहारियों की संख्या सबसे अधिक है, मतलब बिहारी वोटर्स की काफी संख्या है। और ऐसे में चिरंजीवी Haryana के पूर्व ऊर्जा मंत्री अजय यादव के बेटे हैं। वह हरियाणा यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके हैं। उनके शादी लालू प्रसाद यादव की छठी बेटी अनुष्का से हुई है। वही रेवड़ी पित्तल नगरी के रूप में भी प्रसिद्ध रही है। और ऐसे में Tej Pratap Yadav की जो हम बात कर रहे हैं, Tej Pratap Yadav का क्रेज इस बात से अंदाजा लगाइए कि Tej Pratap Yadav जब मंच के पास जैसे ही पहुंचते हैं तो हजारों की संख्या में जो सुनने वाले होते हैं, जो नीचे युवा खड़ा होते हैं, वह Tej Pratap Yadav का जिंदाबाद का नारा लगाते नजर आ रहे हैं। और साथ ही साथ ये तमाम तस्वीरें जो हैं वह इस बात का गवाह दे रही है कि Tej Pratap Yadav जैसे ही भले ही कभी-कभी अक्सर चर्चे में बने रहते हैं, चाहे वो सरकार में रहे तो अपने कामकाज की वजह से, चूंकि Tej Pratap Yadav एक नेक दिल इंसान है और ऐसे में Tej Pratap Yadav जब सरकार में रहे तब तो कामकाज की वजह से चर्चे में रहते ही हैं, उसके बावजूद जब विपक्ष में रहते हैं तो अपने धर्म काज, चाहे युवाओं का, गरीबों का, दलितों का आवाज उठाना हो, तब भी Tej Pratap Yadav अक्सर चर्चे में बने रहते हैं। हालांकि ये तमाम तस्वीरों को लेकर Tej Pratap Yadav का ये जो क्रेज है, जलवा देखने को मिला है, इस तस्वीरों को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।